महिला कल्याण के लिए सम्मेदन सिल हमारी सरकार आज नए नए सेक्टस में उनके लिए आउसर बना रही है आदिवाची कल्याण के लिए सम्मेदन सिल हमारी सरकार आदिवाच्यों की योगदान उनके गवरव को राष्ट्रिय पहचान देने का काम कर रही है दिव्यांगों के अधिकारों और उनकी सुविदाओं से जुड़े अनेक प्रावधान भी बीते आउंट वर्षों में किये गए है उपेक्षित वर्गों से जुड़े साथी आज पहली बार देश की अनेक सहमयदानिक संस्ताओं के सीर्ष पर है यह हमारी सरकार है जिसने पिछड़ा वर्ग आयोक को समयधानिक दर्जा दिया यह हमारी सरकार है जिसने All India Medical Quoters में OBC वर्गों आरक्षन का लाब दिया यह हमारी सरकार है जिसने केंद्र सरकार की Group C, Group D भरतियों में इंटर्यू की बादेता खत्म की मेडिकल, इंजिनियरिंग, टेक्निकल विशों की पढ़ाई स्थानिय भारतिय भाषाओं में हो इसका प्रावधान भी हमारी सरकार नहीं किया है इन कदमों के भी सबसे बड़े लाभार थी हमारे गाउं और गरीब परिवारों के युवा है एस्थी, एस्थी, वो भी सिके युवा है बाई और बैनों, ये भी हमारी सरकारी है जिसने बंजारा समुदाई, गुमंतू, अर्ध-गुमंतू समुदाई के लिए विशेश, विकास और कल्यान बोड का गटन किया गुलामे का कालखन हो या फिर आजाजी के बात का लंबा समय, देश भर में फैला बंजारा समुदाई, गुमंतू समुदाई, हर प्रकार से उपेक्षित रहा इतने दसकों तक इन समुदाईों के सूद नहीं ली गई अब जाकर केंद्र सरकार ने वेलफेर बोड का गठन कर, ऐसे सभी पारवारों का ससक्तिक करण के लिए कदम उठाया है हमारी सरकार हर कल्यानकारी योजना से इन परिवारों को जोडने का प्यास कर रही है